हिंदू पंचांग के अनुसार माग मा के शुकल पक्ष की पंचमी तिथी को वसंद पंचमी का त्योहार मनाया जाता है। वसंद पंचमी तिथी के बाद से ही वसंद रितु की शुरुआत हो जाती है। वसंत पंचमी के तियोहार का हिंदू धर्म में विशेश महत्व होता है। वसंत पंचमी के दिन विद्या की देवी मा सरस्वती की पूजा आराधना का विशेश महत्व होता है। वसंत पंचमी के दिन पीले कपड़े पहनने का विशेश महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि इस तिथी पर देवी सरस्वती का जन्म हुआ था। मुहुर्ट शास्त्र में वसंत पंचमी की तिथी को अबूच मुहुर्ट माना जाता है, जिसमें किसी भी शुपकार्य को करने में मुहुर्ट का विचार नहीं करते। वसंद पंचमी पर कई तरह के शुपकार्यों के लिए सर्वश्रेष्ट माना गया है। इस वसंद पंचमी अबूच मुहुर्त में विद्यारंग, ग्रिह प्रवेश, विवा और नई वस्तु की खरीदारी के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। प्रकृती के इस उत्सव क महाकवी कालिदास ने इसे सर्वप्रिये चारतर वसंदे कहकर अलंकृत किया है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने रितूना कुसुमाकरा अर्थात में रितूं में वसंद हु कहकर वसंद को अपना स्वरू बताया। वसंद पंचमी के दिन ही कामदेव और रती ने पहली बार मानव रदय में प्रेम और आकर्शन का संचार किया था। आइए जानते हैं कैसे प्रगट हुई ज्यान और विद्या की देवी मा सरस्वती और क्या है इनकी पूजा का महत। पौराणे कथाओं के अनुसार स्रिष्टी के प्रारंभिक काल में भगवान अनुमती लेकर ब्रहमा जी ने अपने कमंडल से जल छिड का प्रित्वी पर जलकन बिखरते ही उसमें कमपन होने लगा। इसके बाद एक चतुर भुजी स्त्री के रूप में अधुच शक्ती का प्राकट्य हुआ जिसके एक हाथ में वीना तथा दूसरा हाथ वर मुद्र हो गई। जलधारा में कोलाहल व्याप्थ हो गया वपवन चलने से सरसराहट होने लगी। तब ब्रहमा जी ने उस देवी को वानी की देवी सरस्वती कहा। सरस्वती को बागीश्वरी, भगवती, शार्दा, वेनावादिनी और बागदेवी सहित अनेक नामों से पूजा आजाता है। ये विद्या और बुद्धी की प्रदाता है, संगीत की उत्पत्ती करने के कारण ये संगीत की देवी कहलाती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तु वीडियो को लाईक करे, शेर करे और हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और जब तक ज्यान के दे ना बने